दोस्तों, हम यहाँ पर देख रहे हैं केले की फ़ील्ड और केले की फ़ील्ड बहुत ही अच्छा प्लांट सेट हुआ है। ये हमारे द्वारा ही पौधा आया हुआ भी है और पौधा बहुत शानदार सेट हुआ है। इसके पीछे रीज़न है एक तो मिट्टी, दूसरा पानी प्रॉपर मेंटेनेंस और तीसरा प्रॉपर ड्रिंचिंग। इसको तीनों चीज़ें प्रॉपर मिली है, इस वजह से ये हर पौधा अच्छे से सेट हुआ है। पत्ते भी अच्छे निकाले हैं कुछ कुछ चीज़ों की कमी है, जैसे कि एक सन नहीं लगा है यहाँ पर तो सन नहीं लगा है तो इसमें घास बहुत हो गई थी। तो घास होने की वजह से इसमें ये बेनिफिट दिख रहा है कि पौधा व्यवस्थित है, स्वस्थ है। अभी निंदाई हुई है इसमें, आप देख पा रहे होंगे कि जगह जगह चारा भी निकला हुआ है, <coughs> घास निकली हुई है। रिसेंट इस अवस्था में अभी क्या करना चाहिए तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है इल्ली का नुकसान होता है इल्ली की वजह से। तो इस अवस्था में इल्ली के लिए अच्छा सा स्प्रे दे दें, जैसे कि कोराजन, लिब्रा या और भी बहुत सारे मार्केट में इल्ली से रिलेटेड स्प्रे आते हैं तो वो ले लें। और उसके साथ में उन्नीस उन्नीस मैग्नीशियम, इसाबियान या फिर बायोजाइम, इस तरह से कोई भी अच्छा प्रोडक्ट ले लें। और ये अगर हम डाल लेते हैं तो कई सारा अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, जिससे कि पौधे गड़बड़ ना हो और पौधे व्यवस्थित रहें। जैसे यहाँ पर पौधा ख़त्म हो गया था तो गांठ लगाई हुई है यहाँ पर और वो धीरे धीरे जनरेट होगी अभी। और बाकी तो पौधे अच्छे हैं, काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पर एक और चीज़ है कि पश्चिम की हवाएं चलती है तो ये जो दिशा है जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये पूरा का पूरा पौधे की जो लाइनें हैं, ये गड्ढे नुमा खेत हैं यहाँ पर, तो गर्म हवाएं ऊपर से निकल जाती है अभी, तो इस वजह से भी एक इसको बड़ा बेनिफिट मिल रहा है कि यहाँ पर पौधे शॉर्ट नहीं है या फिर कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं है। तो ये एक इसमें बहुत अच्छा देखने को मिला है। तो कोशिश करें कि ये छोटी छोटी चीज़ें जो मैंने बताई है अगर इनको फॉलो कर लेते हैं तो एक बड़ा बेनिफिट मिलता है। यहाँ पर आप होल देख पा रहे होंगे तो ये इल्ली के ही होल है और इसके अंदर कहीं ना कहीं इल्ली बैठी हुई है। तो कोशिश करें कि इल्ली का स्प्रे जल्दी से जल्दी दे दें ताकि ये जो समस्या आने वाली है या समस्या बन रही है ये न बने। और यहाँ पर अभी भी मौका है, समय है कि इस दिशा में सन लगा दें, तो जितनी जल्दी सन लगेगा उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा और पौधा पूरा का पूरा स्वस्थ रहेगा। इसके अलावा पोंगा भरनी या फिर ड्रिंचिंग है, ये अगले वीडियो में हम जल्दी से लेकर आ रहे हैं, जिसमें किस तरह से क्या-क्या किया जाए जिससे कि पौधा और ज़्यादा स्वस्थ और अच्छा मजबूत बने।
सबसे मेन पौधे में है गांठ। इसकी जितनी अच्छी गांठ बनती है जितना अच्छा तना बनता है, उतना अच्छा पौधा बंच निकालता है। तो ये सारी चीज़ें होती है छः महीने के पहले वाले पीरियड में। उसमें जितना ज़्यादा स्टोरेज कर सकते हैं, उतना स्टोरेज कर लो। और स्टोरेज पौधे के तने के ऊपर होता है, तना जो बनता है, उस तने में जितना ज़्यादा न्यूट्रिएंट अच्छे से दे सकते हैं तो वो दे दें उसका बहुत बड़ा बेनिफिट मिलता है। और ये वाली जो अवस्था है, इस अवस्था में यहाँ पर ज़मीन में बेसल डोज की भी ज़रूरत होती है। तो बेसल डोज में एक डीएपी, एक हज़ार पौधे पर मैं बता रहा हूँ तो एक डीएपी, एक पोटास एक यूरिया और मिक्स माइक्रोन्यूट्रेंट की किट। अगर ये हम ले लेते हैं तो इसको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है और ये हर महीने में एक बार देना है, चार बार बेसल डोज करना है और देना है पौधा लगाने के बीस रोज के बाद और एक महीने के बीच में। तो पौधा लगाने के एक महीने के बीच तक में उसे दे देना चाहिए। अगर ये कर लेते हैं तो पौधा बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स देकर चलता है। धन्यवाद दोस्तों।